नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel cooking with suman bhama में। आज मैं बनाने वाली हूँ कुछ खास जो है फ्रूट केक, और ये केक हम बनाने वाले हैं बिना ओवन विदाउट एग के। और ये केक इतना सॉफ्ट और टेस्टी होगा कि आप मार्केट के केक को भी भूल जाएंगे। तो चलिए बनाते हैं फ्रूट केक। इसके लिए सबसे पहले एक पैन लेंगे, पैन में दो ऑरेंज छील कर डालेंगे और इसमें तीन चम्मच चीनी डालकर मीडियम फ्लेम पर हल्का पका लेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और पका लेंगे। अब एक छलनी लेंगे और पके हुए संतरे को छलनी में डालकर अच्छे से छान लेंगे। अब एक पैन में काले अंगूर आधा बीट रूट काट कर डालेंगे। इसमें भी तीन चम्मच चीनी डालकर पका लेंगे। जब ये हल्के पक जाए तो इसमें चीनी डाल देंगे और ढककर थोड़ी देर और पकने देंगे। अब अंगूर को थोड़ा ठंडा होने के बाद मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। अंगूर ग्राइंड करने के बाद उसे भी छान लेंगे। अब सबसे पहले एक केक टिन लेंगे और इस पर अच्छे से ऑयल लगाकर इसमें मैदा डालकर चारों तरफ फैला लेंगे और इसे छोड़ देंगे। अब एक बाउल लेंगे, इसमें एक कप रिफाइंड ऑयल डालेंगे। इसमें आधा बाउल पीसी हुई चीनी डालेंगे और इसे ऑयल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक कप कंडेंस मिल्क डालेंगे और अच्छे से इन सबको मिक्स कर लेंगे। अब डेढ़ बाउल मैदा छलनी से छानकर बाउल में डालेंगे और थोड़ा सा हल्का गर्म दूध डालकर मिला लेंगे। और इसे इस तरह से मिक्स करना है जिससे इसमें लम्स ना पड़े। और दो और बाउल लेंगे और बैटर को तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे, बाउल में डाल लेंगे। अब एक बाउल में अंगूर वाला जूस इसमें डालकर मिक्स करेंगे। थोड़ा सा चोको पाउडर ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब दूसरे वाले बाउल में ऑरेंज जूस डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। अब केक टिन में केक वाला बैटर डालेंगे। इसके बाद एक कीप में ऑरेंज वाला बैटर और एक कीप में अंगूर वाला बैटर डालेंगे और अब इसके ऊपर ऑरेंज बैटर को इस तरह से बैटर पर डाल लेंगे। अब ऑरेंज वाले बैटर पर अंगूर वाला बैटर डालेंगे, फिर ऑरेंज वाला, फिर ग्रेप्स वाला बैटर डालकर इस पर टूथपिक से आप कोई भी डिजाइन बना सकते हैं। मैंने पहले ही कढ़ाई में नमक फैलाकर प्री हीट होने के लिए रख दिया था। अब एक जाली वाला सांचा कढ़ाई में नमक के ऊपर रख देंगे। अब इसके ऊपर केक टिन रखकर इसे ढक देंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और केक को एक घंटे तक पकने देंगे।
लगभग एक घंटा हो गया है। अब टूथपिक लेंगे और केक में डालकर देखेंगे कि केक पक गया है या नहीं। देखिए टूथपिक बिल्कुल साफ है, यानी हमारा केक बनकर तैयार है। देखिए कितना सॉफ्ट और स्पंजी बना है हमारा केक। आप इसे घर पर जरूर बनाएं, आपको यह बहुत पसंद आएगा। तो चलिए कल फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ऐसे ही अच्छी अच्छी recipe के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। जय श्री राम।